नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से राजनीतिक अखाड़ा में। ये तो हम सभी जानते हैं कि Bihar के Nitish Kumar हमेशा से ही मोदी जी और BJP का समर्थन करते आए हैं और Nitish Kumar को भी मोदी एंड पार्टी का काफी सपोर्ट मिला है। लेकिन अब ऐसा लगता है कि आने वाले लोकसभा चुनाव में भी ये दोनों दल एक साथ लड़ते नजर आएंगे। चुनावों के लिए सीटों के बंटवारे की बात पहले से ही चल रही थी, लेकिन अब हाल ही में Bihar के मुख्यमंत्री और JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष Nitish Kumar लोकसभा सीटों के बंटवारे को लेकर दिल्ली आए हैं। वो प्रधानमंत्री Narendra Modi से मिलने पहुंचे हैं। आज उनकी BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष Amit Shah से भी मुलाकात होगी। सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा है कि इस दौरान Bihar में लोकसभा सीटों के बंटवारे पर अंतिम मुहर आज लग सकती है। Nitish Kumar के साथ उनकी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Prashant Kishore और JDU के वरिष्ठ नेता राजीव रंजन भी आए हैं। उप मुख्यमंत्री और वरिष्ठ भाजपा नेता सुशील कुमार मोदी भी दिल्ली पहुंचेंगे। हालांकि वे मॉरिशस जाने के क्रम में दिल्ली पहुंच रहे हैं। मुख्यमंत्री के अचानक दिल्ली पहुंचने से राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं का बाजार काफी गर्म होता गया है। सूत्रों के मुताबिक यह सीएम की राजनीतिक यात्रा है। उनके पहुंचते ही दिल्ली में मौजूद JDU के कुछ और नेता उनसे मिलने पहुंचे। 2019 के लोकसभा चुनाव को लेकर एनडीए के बीच Bihar की सीटों पर बंटवारे को लेकर चल रही बातचीत के बीच Nitish Kumar का दिल्ली पहुंचना काफी अहम माना जा रहा है। अब देखना होगा कि इस बंटवारे में किसके हाथ कितनी सीटें लगती हैं और इसका असर गठबंधन और अन्य दलों पर कैसा होता है। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आप हमारे वीडियोस को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे ऐप को आप गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.